मा शेरा वाली, हे पहाडा वाली मा, तू ही इस जगत में उजाला फैलाती है, अंधेरों को मिटाती है। मेहरा वाली मा, जब महशासुर ने स्वर्ग पर आक्रमन करके, इंद्र का सिहासन चीन लिया था, तब देवगण भी त्राही त्राही करते हुए, ब्रम्ह, विश्नु और महादेव की शरण में गह थे। सभी देवताओं के संकट को मिटाने, उन त्रे देवों ने, तुम्हारा ही ध्यान लगाया था, मा जोतावाली। उन सभी के प्राणों से प्रगटी हुई, दिव्य जोती के समुह में से, हे मा दुरगा, तुमने अद्भुत रूप धारण किया था। ते जस्वी मुख मंडल वाली अश्ट भुजाओं में आयुद धारण कर, शेर पर सवार हो, तुमने ही दुष्ट राक्षसों का बद किया था। तब तीनों लोग तुमारी जैजैकार से गूज उठे थे। शेर पे सवार होके आजा शेर आवाली है। सोए हुए भाग जगा जा शेर आवाली है। शेर पे सवार होके आजा शेर आवाली है। शेर आवाली है मा जो था आवाली है। शेरा वालिये अमा जो था वालिये जो तुमा जगा के तेरी आस ये लगाई है जो तुमा जगा के तेरी आस ये लगाई है जिनका न कोई उनकी तुमी मा सहाई है रोशनी अंधेरों में दिखा जा शेरा वालिये शेर पे सवार होंके आ जा शेरा वालिये शेर वालिये मा जो था वालिये शेरा वालिये मा जो था वालिये रखियों मालाज इन अखियों के तारों के दोबने न पाए नईया हम बे सहारों के नईया कुकिनार पे लगा जा शेरवा लिये नईया कुकिनार पे लगा जा शेरवा लिये छे पे समा रोप्पे आज़ शेरा वालिये शेरा वालिये मा जोता वालिये शेरा वालिये मा जोता वालिये सचे दिल से ध्यानों जी ने जब था बुलाया मा सचे दिल से ध्यानों जी ने जब था बुलाया मा कटा हुआ शीश तूने घोले का लगाया मा बगतो कियान को बचा जा शेरा वालिये वोई शेर पे सवार हो के आजा शेरा वालिये शेरा वालिये मा जोता वालिये शेर पे सवार हो के आजा शेरा वालिये वोई शेर पे सवार हो के आजा शेरा वालिये मा शेरा वालिये के भक्तों की हर बास निराली होती है मा के भक्त की बातों की गहराईयों में छेपे हुए ज्ञान के मोतियों को मा का सच्चा भक्त ही परक सकता है माता वैश्नों का परम भक्त एक किसान था कड़ी मेहनत करता था और मस्त रहता था एक दिन मदनपुरा का राजा घोड़ी पे सवार हो उस ओर से निकला पसीने से तरबतर किसान को देख कर बोला भाई इतनी मेहनत करके कितना कमा लेते हो किसान ने कहा हे राजन मुझे जितना चाहिए उतना माशेरावाली की कृपा से मिल जाता है मजदूरी करके जो भी मिलता है उसके चार हिस्से कर देता हूँ राजा ने पूछा वो क्यों भला एक हिसा खाने के लिए एक हिसा पिछला कर्स चुकाने के लिए एक हिसा आगे के खर्च के लिए और एक हिसा पानी में फेंकने के लिए राजा ने किसान से पूछा तुम्हारी बातें रहस से पूर्ण है समझाते हुए किसान ने कहा एक हिसा मेरा और मेरे बीवी बच्चों का ये हुआ खाने का एक हिसा मेरे बूरे माबाप का खर्च ये हुआ पुराना कर्स एक हिसा मेरे बादवाली पीडी के लिए ये हुआ आगे का खर्च एक हिसा दान में देना ये हुआ पानी में फेंकना राजा को किसान की बाद जच गई लेकिन उसने कहा ये रहस से कभी किसी को न बताना जब तक कि तुम राजा कमो एक हजार बार न देख लो किसान ने राजा की बात मान ली अगले ही दिन राजा ने अपने दर्बार के विद्वानों को बुलाया और उन चार बातों का रहस समझाने के लिए कहा सभी विद्वान चक्रा गए लाख सिर्ध धुनने पर भी उने बातों का रहस समझ में नहीं आया आखिरकार उनोंने एक दर्बारी से इस बात का पता लगाया कि राजा कल किस के पास गए थे और वे लोग उस किसान के पास पहुँचे और उससे रहस से बतलाने की विनतिकी किसान पहले तो टालमटोल करने लगा लेकिन जब वे लोग बास नहीं आए तो कहा रहस से तब बतलाया जाएगा जब एक हजार सोने की मोहरें उसे दे दी जाएं दर्बारी विद्वानों ने राजा के कोप से बचने के लिए सोने की मोहरें किसान को लाकल दे दी उसने सारा रहस से बतला दिया अगले दिन जब दर्बारियों ने राजा को हूब हूब किसान वाला रहस से सुना दिया तो राजा को विश्वास हो गया कि ये बातें किसान ने ही वचन भंग करके दर्बारियों को बतला दी है उसने किसान को बंदी बनवा के दर्बार में बुलवाया तुमने हजार बार हमारा मूँ देखे बिना रहस से दूसरों को क्यों बतलाया तुम्हें प्राण दंड मिलेगा किसान ने कहा महराज, इन्होंने आपके चेहरे वाली एक हजार स्वण मुद्राई मुझे दी मैंने एक एक करके आपका चेहरा हजार बार देखा तबी रहस्य बतलाया मैंने वजनभंग कहां किया महराज ये सुनकर राजा किसान पर प्रसंद हुआ और उसे और भी इनाम दिया ये उस किसान की बुद्ध का नहीं जगत जननी माता की दया का चमतकार था मा की क्रिपा से उस किसान ने मौद को भी हरा दिया दया करो मा दया करो अब तो मुझ पर दया करो दया करो मा दया करो अब तो मुझ पर दया करो देर भई बड़ी देर भई यू न देर लगाया करो दया करो मा दया करो अब तो मुझे पर दया करो मुद्दत हो गया अशारे अभी सुनी फर्याद नहीं मा जग जननी इन बच्चों की आई तुम्हें क्यों याद नहीं हम है बड़े कमजोर हमारा सबर न यू आजमाया करो दया करो मा दया करो अब तो मुझे पर दया करो दया करो मा दया करो अब तो मुझे पर दया करो दोनी रमाई अलख जगाई विग्ड़ बना दो अश्ट भुजी मा बच्चों के सर कोई तु रख दो हात मा जीते हैं जो तेरे सहारे उनको ना तड़ पाया करो जया करो मा जया करो, अब तो मुझ पर जया करो सचे मन से चिंता हरणी हम तो पुकारे जाएंगे तो ही सुनेगी तुझे कहेंगे जोली यही फैलाएंगे छोडेंगे ना चर्ण तुमारे जोलेंगे ना चर्ण तुमारे चाहे हमें पुकराया करो देर भई बड़ी देर भई यूना देर लगाया करो मा जोता वाली बड़ी दयालू है वो अपनी संतानों को गुमरा होने से बजाती है भूले भटके संसारी जीवों को सही रास्ता दिखाती है सुहादपुर गाउं का एक सहुकार था गिमतिलाल अनाज और खेद किर्वी रखना सूथ पर उधार पैसा देना और गरीब अनपर किसानों को लूट लेना यही था उसका काम इस तरह बेशुमार दौलत जमा कर ली थी उसने एक दिन करोणों के मालिक किमतिलाल के अन्तरात्मा से एक आवाज उठी सेथ किमतिलाल गरीबों के खून पसीने और आशों में भेगी दौलत तो तुमने खूब कमा ली लेकिन यह सब तो यहां के सुख के लिए किया स्वर्ग में सुखी रहने के लिए क्या प्रबंद किया कुछ भी तो नहीं अरे इतना सब कुछ है तो पुन्य कमा भगवान का विशाल मंदिर बनवा कीमति लाल ने आत्मा की आवाज सुनकर तुरंथी एक अति भव्य मंदिर के निर्मान का संकल्प किया दूसरे ही दिन उसने पैसे की बंद जोडियों के मुग खोल दिये मंदिर का निर्मान शुरू हुआ हजारों मजदूर राद दिन जुट गए उस कारे में तबी एक दिन फटे हाल एक सादू वहाँ से निकला सादू कीमति लाल के पास आकर बोला सेट जी सुना है और देख भी रहा हूँ कि आप स्वर्ग में ठाट बाट से रहने का इंतजाम अभी से कर रहे हो कीमति लाल अभिमान से बोला सही सुना है तुमने मैं ये मंदिर इसलिए बनवा रहा हूँ कहो क्या अग्या है सादू बोला मैं ठहरा गरीब सादू मेरे पास केवल ये सुई है चोटी सी सुई इसकी सिवाक कुछ भी नहीं मेरे गुरू ने मुझ से कहा था बेटा हरे इनसान को मरते वक्त अपना सर्वस्व यहीं छोड़ जाना पड़ता है कुछ भी साथ नहीं ले जा पाता लेकिन आज आपको देखा तो पता चला कि आप स्वर्ग में इसी ठाट बाट के साथ पहुँचोगे अगर कश्ट ना हो तो एक छोटा सा काम करोगे तेमतिलाल बोला अरे बाबा जल्दी कहो आपका काम हो जाएगा सादू ने कहा ये सुई भी अपने साथ लेते जाना मैं जब स्वर्ग वासी हो जाऊंगा तब वहाँ आकर तुम से ले लूँगा वहाँ के चमकीले कीमति वस्त फटेंगे तो ये सुई सीने के काम आएगी सादू की इतनी सी बात सुनते ही कीमति लाल की आँखें खुल गई वो उस महात्मा की चर्रों में गिर कर बोला महराज आप बिलकुत सच कह रहे हैं मरने के बाद जब अपना ये शरीर तक साथ नहीं आता तो भला और वस्तूएं क्या साथ आएंगी मैंने बहुत सारे पाप किये हैं उन पापों का प्राश्चित मुझे स्वयम यही देवी मा की आराथना भक्ती और सेवा से करना होगा वरना मुझे नरक में भी जगा नहीं मिलेगी साधु के रूप में माता वैश्णो देवी का वो सेवक कीमति लाल को सही राह दिखा कर अपनी राह चलता बना उसके होंटो पर मा की भक्ती का ही गीत था अपना काम है चल्डों में तेरे मा देना आरजी खैर देना या ना देना मैया ये तुम्हारे मर्जी अपना काम है चल्डों में तेरे मा देना आरजी खैर देना या ना देना मैया ये तुम्हारे मर्जी पास कुए के प्रासे आते जाते रहेंगे कोई तुझसे भवानी मजाए दाज मंगेगा कोई पलड़ा फ्रला के मा आउलाद मंगेगा जैसे जिसकी तमना होगी देगा आरजी खैर देना या ना देना मैया ये तुम्हारे मर्जी अपना काम है चल्डों में तेरे मा देना आरजी खैर देना या ना देना मैया ये तुम्हारे मर्जी तेरे द्वार से कई उची शान चाहेंगे दान करने को महादानी दान चाहेंगे कुछ तुझ से मवर सिधा सादा मंगेंगे कुछ अपनी आउका से भी ज्यादा मंगेंगे जैसे जिसकी तलब होगी देगा आरजी खैर देना या ना देना मैया ये तुम्हारे मर्जी अपना काम है चर्णों में तेरे मा देना अरजी खैर देना या ना देना मैया ये तुम्हारे मर्जी खैर देना ये तुम्हारे मर्जी किसे क्या कब देना ये तो तुही जाने है तेरी शक्ति को दुनिया सारी ही माने है भक्ति बाओ से जिसने तेरा नाम लिया है तुने गिरते हुए को आकर थाम लिया है समझ होगी जैसे भी जिसकी देगा आरजी खैर देना या ना देना मैया ये तुम्हारे मर्जी अपना काम है चर्णों में तेरे मा देना आरजी मैया पहाड़ा वाली की लिला ही न्यारी है वो अपने भक्तों पर दया अवश्य करती है परंतु कठोर परिक्षा लेने के बाद गरीब दास बहुत ही गरीब था दूसरों की सुक संपत्ति देखकर उसका मन भी लल्चाया करता था वो चाहता था कि उसके जोपड़े की जगा जवाराज से जड़ा सोने का महल हो ऐसा महल जिसे देख बड़े बड़े राजा महराजा चक्रवर्ती समराट भी तरस जाएं धन वैभव प्राप्ति के लिए गरीब दास ने सब देवी देवताओं से मननते मांगी लेकिन बात न बनी तब एक सादू के कहने पर गरीब दास ने माता भगवती को अपने रुदय मंदिर में बिठाया उसी का दिनराज सुमिनन करते हुए वो आगे बढ़ा कई दिनों तक चलते रहने के बाद वो पहुँचा एक सुनसान बियाबान जंगल में जहां उसे एक बुढ़िया मिली वो बोली बेटे क्या खोजने के लिए इस तरह भटक रहा है गरीब दास ने अपने मन की इच्छा उस बुढ़िया को बताई तो वो बुढ़िया बोली अरे पगले तू जिस खजाने की खोज में भटक रहा है वो तो वहां सामने वाली पहाड की नीचे वाली गुफा में चिपा है जा वहां जाकर जितने रतन उठा सके उठा ले गरीब दास की खुशी का पार न रहा बुढ़िया ने जो जगा बतलाई थी वो उसने धून निकाली चट्टान हटाकर वो गुफा में दाखिल हुआ वहां बिखरे पड़े अमूल यहीरे जवाहरात की चकाचौन से गरीब दास की आँके चुद्या गई उससे अफसोस इस बात का था कि साथ में वो इतनी जोलियां नहीं लाया था फिर भी उसने हीरे जवाहरात बटोरने शुरू किये तब ही उपर गरगरात सुनकर वो खबराया चट्टान एन गुफा के मूँ के पास लुड़कती हुई आई और गुफा का द्वार बंद हो गया हवा रुख जाने से गरीब दास का दम खुटने लगा वो छट पटाते हुए सोचने लगा अगर दम खुटने से मेरे प्राण निकल गए और मैं मर गया तो ये हीरे जवाहराद मेरे किस का आवाएंगे मैं गरीब ही ठीक था कम से कम खुली हवा में सांस तो ले पाता था गरीब दास खबराया चट पटाया थर थराया तब उसे सादू की बात का स्मरन आया उसने वही मां शेरावाली का नाम बुकारा हे शक्तिदाईनी मेरा वालिये मुझे बचा ले मेरे प्राण बख्ष दे मुझे धन्वान नहीं बनना उसकी सच्ची पुकार मैया ने सुन ली चटान हटी कुपा का दर्वाजा खुला और हवा के जोंके के साथ ही गरीब दास के सामने वही बुढ़िया मा शेरावाली के रूप में आखड़ी हुई मा मुस्कुरा रही थी आशेरवाद दे रही थी गरीब दास दोड़ कर माता के चरणों में किर पड़ा और विनती करने लगा सुनो शुनो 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 बिनती मा मेरे मुझे को तू ठुकरा नाना बटके को भटका नाना सुनो सुनो बिंती मा मेरी सुनो सुनो बिंती मा मेरी जर जर बैते आग से आसो रोता है मन मेरा सारी दुनिया छोड के मैंने द्वार है ढूडा तेरा माल आखो तू ने तार दिये बच्चों पे सुखवार दिये मुझे को भी विसरा नाना बटके को भटका नाना सुनो सुनो बिंती मा मेरी सुनो सुनो मिंती मा मेरी सत्य कर्म और धीर ज्मन का तुझसे हैं सब लेना तुझसे हैं सब लेना तुझसे हैं सब लेना खाली जोली तरस रही है डालना मुझको देना दुख सुक तेरे हाथों में कर दे उजाला रातों में करना कोई वहाना ना बटके को भटका नाना सुनो सुनो बिंती मा मेरी सुनो सुनो बिंती मा मेरी तेरे खजानों में जग जननी तीन लोक की माया तीन लोक की माया सुरिष्टी के हर जीवन तुझ से जो मागा सो पाया जो मागा सो पाया हो मैं भी खड़ा हूँ दर तेरे दुख संता पुत हर मेरे और मुझे करसा नाना भटके को भटका नाना सुनो सुनो बिंती मा मेरी सुनो सुनो बिंती मा मेरी मुझे को तू ठुकरा नाना भटके को भटका नाना सुनो सुनो बिंती मा मेरी मा शेरा वाली ने हम सबी को सब से खीमती ये मानव जन्म और मनुष्य का शरीर दिया है फिर भी हमारी आँखों के आगे अग्यान का जो परदा है उस कारण हम असली धन को देख नहीं पाते एक नौजवान गरीबी से तंग आकर अपने भाग्य को कोसने लगा गरीबी दूर हो इस उपाय की खोज में वो एक संत से मिला महात्मा ने उसके पूरी बात सुनी और बोले बेटे मैं एक व्यापारी को पहचानता हूँ वो मनुष्य के अंग खरीद कर अच्छे पैसे देता है तुम अपनी दोनों आखें बेच दो से वो पचास हजार रुपे देगा युवक बोला हाँ आप कैसी बात करते हैं महाराज पचास हजार रुपे लेकर मैं क्या करूंगा बिन आखों के अंदा नहीं हो जाऊंगा तब संत ने कहा तो ठीक है दोनों हाथ बेच दो तीस हजार रुपे मिल जाएंगे युवक बोला अरे दो हाथ बेच कर तीस हजार रुपे मिल भी गए तो किस काम आएंगे मुझे अपाहज नहीं बनना अच्छा तो ऐसा करो अपनी दोनों टांगें उसे बेच दो बीस हजार रुपे मिल जाएंगे चलो दो ना सही एक टांगी बेच दो दस अजार रुपे क्या बुने है नौजवान बोला वा माराजवा क्या रास्ता बताया है धन कमाने का मैं लंगडा नहीं हो जाऊंगा संत बोले फिर ठीक है पूरा शरीर एक लाख में बेच दो नौजवान बोला एक लाख तो क्या अगर कोई एक करोड भी देगा तो भी मैं अपना शरीर नहीं बेचूंगा संत बोले बेटे मैं यही समझाना चाहता हूँ तुम्हें भगवान ने जब करोडों नहीं अर्बों खर्बों की कीमत का ये शरीर दिया है तो भला तुम गरीब क्यों मानते हो अपने आपको नौजवान संत के चरणों में गिर कर बोला महत्मन आपने मेरी आँखे खोल दी आग्या दीजे मुझे क्या करना चाहिए संत बोले वट्स मानव शरीर एक अपार खजाना है अपने हरंग से काम लो इस शरीर के रोम रोम में शक्ती रूपिनी जगदंबे का आवान कर मा शेरा वाली तेरे मन मंदिर में आन बसेगी तब सोना चांदी हीरे जवाहराज तो क्या जो तू चाहेगा वोही पाएगा जा मा की भक्ती में लीन हो जा कणगण में मा की दर्शन कर मा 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 तुम बशी हो कणगण अंदर मा हम ढोड़त रह गए मन्दिर में हम मोड़ मती हम अंजाने मा सार तुमारा क्या जाने तुम बशी हो कणगण अंदर मा हम दूनत रह गए मन्दिर में तेरी माया को ना जान सके हम मोह की निद्रा सोई रहे मा की दर मुदर ही खोई रहे तो सूरज तो ही चंद्रमा हम ढोड़त रह गए मन्दिर में तुम बशी हो कणगण अंदर मा हम दूनत रह गए मन्दिर में हर जगा तुम्हारे डेरे मां कोई खेल न जाने तेरे मां इन नैनों को ना पता लगे किस रूप में तेरी जोत जगे तू परबत तू ही समंदर मां हम डूड़त रह गए मंदिर में तूम्हासी हो पड़कर अंदर मां हम डूड़त रह गए मंदिर में कोई कहता तुम ही पवन में हो और तुम ही जौल अगन में हो कहते हैं अंबर और जमी तुम सब कुछ हो हम कुछ भी नहीं फल फोल तुम ही हो तरवर्मा फल फोल तुम ही हो तरवर्मा हम डूड़त रह गए मंदिर में दुर्भागी और अभिमानी मनुष्य दयाहीन होकर अंजाने में पापों की गठरियां बान लेते हैं एक रानी थी नाम था रूप मती एक दिन वन विहार करते करते वो एक नदी के तड़ पर जा पहुँची सहेरियों के साथ उसका जी चाहा किसनान किया जाए पर जैसे ही उसने नदी के पानी में पाउं रखा उसके शरीर में कपकपी आ गई पानी बहुत ही ठंदा था जैसे तैसे उसने डुबकी लगाई और बाहर आ गई बाहर जोरों के हवा चल रही थी पूरा शरीर ठर ठराने लगा रानी ने दासियों से कहा लकडियों का प्रबंद करो ताकि उन्हें जला कर बदन को गरबाया जा सके जब लकडियों का प्रबंद ना हो पाया तो रानी ने नदिया के पास ही बनी एक गरीब की छोपड़ी में आग लगा देने की आग्या दी वैसा ही किया गया लेकिन देखते ही देखते आग आसपास की जुग्यों में फैल गई कोला हल मच गया एक साथ कई गरीब बेघर हो गए रानी का काम तो हो गया पर गरीबों की बस्ती खाक हो गई राजा न्याय प्रिये था प्रजा जनों की फर्याद सुनकर उसने हुक्म दिया रानी को महल से घसीट कर बाहर लाओ उसे गंदे फटे कपड़े पहना कर दर्बार में हाजिर करो वैसा ही किया गया राजा ने कहा अरे निश्ठुर तुने बहुत बड़ा पाप किया है तु अपने सुख के लिए दूसरों की व्यथा न समझ पाई मैं तुझे इसकी कड़ी सजा देता हूँ आज से भीक मांग मांग कर जब तक तु इन बे घरों के लिए रहने के जोंपणों का इंतजाम नहीं कर देती तब तक तुझे इस महल में नहीं आने दूगा देवी मांग अपने भक्त जनों पर कभी आज नहीं आने देती क्यूंकि मां का न्याय सदा ही दुख्यों को दुखों से बचाता रहता है आज तुम्हारे भक्त जनों पर आए क्यों जिस पर तुम्हारा हाथ है वो दुख पाए क्यों आज तुम्हारे भक्त जनों पर आए क्यों जिसमें तुम्हारा हाथ है वो दुख पाए क्यों जिसमें तुम्हारा हाथ है वो दुख पाए क्यों अंडरानी जैहो तेरी महारानी जैहो तेरी देवारानी जैहो तेरी जैहो तेरी गए हो तेरी दया से पथर भी तर जाते हैं एक ही पल में दुख सभी हर जाते हैं शिरा वाली मा लाता वाली ओ जहां जलाए आशा की तू जोती मा वहां के कंकर बन जाते हैं मोती मा शिरा वाली मा लाता वाली ओ तेरा पुजारी संकट में घब राएं क्यों जिस पे तुम्हारा हाथ है वो दुख पाएं क्यों आश तुम्हारे वक्त जनों पे आएं क्यों जिस पे तुम्हारा हाथ है वो दुख पाएं क्यों सुखे में तू जल्थल करने वाली मा गागर में तू सागर भरने वाली मा जादू तेरा बोले है सर चड़के मा तू चाहे तो मुर्गों का दिल घर के मा जादू तेरा बोले है सर चड़के मा नाम दिवानों को मुहमाया बटकाए क्यों जिस पे तुमारा हाथ है वो दुख पाए क्यों आज तुमारे बटके दनों पे आए क्यों इस पे तुमारा हाथ है वो दुख पाए क्यों महा काली जै हो तेरी भदकाली जै हो तेरी खंडे वाली जय हो तेरी जय हो तेरी जय हो जब भी बरसे तेरी दया का बादल मा आपका दर्या हो जाता है शीतल मा शिरा माली माला का वाली हो होनी को अन होनी तुम ही करती हो संकट हरनी सब के संकट हरती हो शेरा वाली माला ना वाली ओ फिर ये तेरा बंदा नीर बहाए क्यों जिस पे तुम्हारा हाथ है वो दुख पाए क्यों आज तुम्हारे वक्त ये दुखे आए क्यों जिस पे तुम्हारा हाथ है वो दुख पाए क्यों दुर्भागी और अभिमानी मनुश्य दायाहीन होकर अंजाने में पापों की गठरियां बांद लेते हैं एक रानी थी नाम था रूप मती एक दिन वन विहार करते करते वो एक नदे के तड़ पर जा पहुँची सहेरियों के साथ उसका जी चाहा किस नान किया जाए पानी बहुत ही ठंडा था जैसे तैसे उसने डुपकी लगाई और बाहर आ गई बाहर जोरों के हवा चल रही थी पूरा शरीर ठर ठराने लगा रानी ने दासियों से कहा लकडियों का प्रबंद करो ताकि उन्हें जला कर बदन को गरबाया जा सके जब लकडियों का प्रबंद ना हो पाया तो रानी ने नदिया के पास ही बनी एक गरीब की छोपड़ी में आग लगा देने की आग्या दी वैसा ही किया गया लेकिन देखते ही देखते आग आसपास की जुग्यों में फैल गई कोला हल मच गया एक साथ कई गरीब बेघर हो गए रानी का काम तो हो गया पर गरीबों की बस्ती खाक हो गई राजा न्याय प्रिये था प्रजा जनों की फर्याद सुनकर उसने हुक्म दिया रानी को महल से घसीद कर पहर लाओ उसे गंदे फटे कपड़े पहना कर दर्बार में हाजिर करो वैसा ही किया गया राजा ने कहा अरे निश्चुर तूने बहुत बड़ा पाप किया है तू अपने सुख के लिए दूसरों की व्यथा न समझ पाई मैं तुझे इसकी कड़ी सजा देता हूँ आज से भीक मांग मांग कर जब तक तू इन बे घरों के लिए रहने के जोंपड़ों का इंतजाम नहीं कर देती तब तक तुझे इस महल में नहीं आने दूगा देवी मांग अपने भक्त जनों पर कभी आज नहीं आने देती क्योंकि मां का न्याय सदा ही दुख्यों को दुखों से बचाता रहता है आज तुम्हारे भक्त जनों पर आए क्यों जिस पे तुम्हारा हाथ है वो दुख पाए क्यों आज तुम्हारे भक्त जनों पर आए क्यों जिस पे तुम्हारा हाथ है वो दुख पाए क्यों जिस पे तुम्हारा हाथ है वो दुख पाए क्यों अंबरानी जै हो तेरी, महारानी जै हो तेरी, देवारानी जै हो तेरी, जै हो तेरी जै हो तेरी दया से पथर भी तर जाते हैं, एक ही पल में दुख सभी हर जाते हैं जहां जलाए आशा की तु जोती माँ वहां के कंकर बन जाते हैं मोती माँ तेरा पुजारे इस अंकट में घब राए क्यों जिस पे तुमारा हाथ है वो दुख पाए क्यों आश तुमारे भक्त जनों पे आए क्यों जिस पे तुमारा हाथ है वो दुख पाए क्यों सुखे में तू जल्धल करने वाली माँ गागर में तू सागर भरने वाली माँ जादू तेरा बोले है सरचर के माँ तू चाहे को मुर्गों का दिल घर के माँ शेरा वाली वाला दावाली ओ नाम दिवानों को मुहमाया बटकाए क्यों जिस पे तुम्हारा हाथ है वो दुख पाए क्यों आज तुम्हारे बटके दनों पे आए क्यों जिस पे तुम्हारा हाथ है वो दुख पाए क्यों मावा काली जै हो तेरी, भद्र काली जै हो तेरी, घंडे वाली जै हो तेरी, जै हो तेरी, जै हो जब भी बरसे तेरी दया का बादल मा आपका दर्या हो जाता है शीतल मा शेरा माली मा लाटा माली हो होनी को अन होनी तुम ही करती हो संकट हरनी सब के संकट हरती हो शेरा माली माला लाटा माली हो फिर ये तेरा बंदा नीर वहाए क्यों जिस पे तुम्हारा हाथ है वो दुख पाए क्यों एक दिन एक महात्मा अपने शिश्यों के साथ राजा वीर सिंग के नगर में आये राजा ने विने पूरवक उन्हें भोजन का आमंतरन दिया लेकिन महात्मा ने ये कहकर उसकी बात को ठुकरा दिया कि वे किसे की भीक सुईकार नहीं करते महात्मा बोले राजन अगर तु हमारे तीन बातें तीन लाक में खरीद ले तो अवर्श हम तेरा भोजन करेंगे राजा तैयार हो गया महात्मा बोले पहरी बात है कि तु सुभा सुभा सुर्योदै से दो घड़ी पहले ब्राहम मुहूर्त में उठना दूसरी बात है अतेती का आदर सत्कार जी जान से करना तीसरी बात है क्रोधाने पर शानते रखना राजा ने दूसरे ही दिन से महात्मा की पहली बात का पालन शुरू कर दिया सुर्योदै से पहले उठकर एक दिन जब वो जमुना नदी के किनारे टहल रहा था तब उसे किसी के रूने की आवाज सुनाई दी राजा ने उससे पूछा तुम कौन हो? रो क्यों रही हो? उस औरत ने कहा मैं होनी हूँ रो इसलिए रही हूँ कि इस देश का राजा दो ही दिन के बाद मारा जाएगा उसे सामने वाले परवत से निकल कर एक नाग डसेगा राजा के मरते ही प्रजा जनों में हाहाकार मचेगा और पडोसी देश का राजा उसके राज्य पर थावा बोल देगा उसके राज्य को नश्ट कर देगा राजा सोचने लगा महात्मा के पहली बात का पालन करने से ये लाब हुआ कि मुझे अपने ही मरने के खबर दो दिन पहले मिल गई राजा के कहने पर मंत्रियों ने राज कुमारी को राजा के रूप में राज्या भी शेख करके राज सिंहासर पर बैठने की तैयारियां शुरू कर दी राजा ने मंत्रियों को अपनी मौत के खबर दे दी और कहा मेरी पुत्री के पश्चाथ उसका पती राज जिसम हालेगा राजा ने स्वाइम अपने प्राण लेने वाले अतिती नाग देवता के स्वागत की तैयारी की परवत से लेकर नगर तक के रास्ते पर नाग देवता के लिए वंदनवार सजाए गए मार्क पर फूल बिछाए गए इतर छिड़का गया जगा जगा दूद भरे कटोरे रखे गए ताकि नाग देवता त्रिप्त हो सके नियद समय पर नाग देवता परवत से निकले अपने स्वागत में की गई तैयारीयों को देख कर भाव विभोर उठे राजा के पास पहुँच कर नाग देवता बोले हे राजन मैं तुम्हारे स्वागत सत्कार से बहुत ही प्रसन्न हूँ मांगो क्या चाहते हो राजा ने कहा हे नाग देवता मैंने अपना धर्म निभाया है आप अपना कर्तब बे पूरा कीजिए नाग देवता बोले तुम्हारे जैसे धर्मनिष्ट राजा को डसना पाप है तुम्हारी मौत मैं अपने पढ़ लेता हूँ इतना कहकर नाग देवता वही निर्जीव होकर धेर हो गए राजा ने सोचा महात्मा की दूसरी बात मानने से मुझे नव जीवन मिला है प्रजा जनों और दर्बारी सबासदों की जैजाकार के बीच राजा महल में पहुँचा अपनी रानी को एक पराए पुरुष से गले मिलते हुए देखकर उसे क्रोध हाया उसका हाथ तलवार की ओर बढ़ा तब ही उसे महात्मा की तीसरी बात याद आई महात्मा ने कहा था क्रोध हाने पर शांति रखना और जैसे ही राजा क्रोध पर काबू पाकर आगे बढ़ा तो देखा उसकी राजकुमारी पुरुष वेश में अपनी मा के कले लग रही थी राज्या अभिशेक से पहले राजकुमारी ने राजा की आग्या के अनुसार पुरुष वेश धारण किया था महात्मा की तीनों बातों ने ये तीन चमतकार कर दिखाए जब मा की क्रपा होती है तो वो अपने भक्तों की जोलिया वर्दानों से इसी प्रकार भर देती है भर्दे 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 मा जोलिया वर्दे मा अपने भक्तों का कल्याण कर दे भर्दे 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 मा जोलिया वर्दे ओ सारे जख्की वाली ओ उचे मंदिरों वाली द्वार तुम्हारे आकर मैया कहता है हर एक सवाली भर्दे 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 मा जोलिया वर्दे भर्दे मा जोलिया वर्दे आए हैं हम भी बड़ी दूसे चलके बिंती हमारी करो मन्जूर मैया दाती है नाम तेरा दे दो मुरा दे तेरे खजाने तो है भरपूर मैया ओसु है चोले वाली ओंबे दुर्गा काली शरण तुम्हारी लाखों आए शरण तुम्हारी लाखों आए पर कहना सब का है या बरदे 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 मा जोली या बरदे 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 मा जोली या बरदे सागर से दो बूद हम भी जोले ले सागर का अंबे मैया कुछ ना घटेगा दया की तो जो मैया जोती जगा दे जीवन से अंधियारा दूर हटेगा ओ सच्ची जोता वाले ओ सच्ची जोता वाले ओ दुनिया की रखवाले चरण कमल पे जुके अनेकों पर इच्छा सब की है एक बरदे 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 मा जोली या बरदे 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 मा जोली या बरदे ज्यानों को तारा तुने श्रीधर को तारा खाली है क्यों ये मैया दामन हमारा मैया के वैया बनता रो ये नैया होगा ये एहसान हम पे तुमारा होगा ये एहसान हम पे तुमारा ओ मैया शेरा वाले ओ दाती महरा वाले हाथ पसारे वक्त कड़े हैं हाथ पसारे वक्त कड़े हैं पर आशा सब की है एक या बर्दे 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 मा जोली या बर्दे मा अपने भक्तों का कल्यार कर दे का बर्दे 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 मा जोली या बर्दे मा संसार मार्ग में आने वाले दुखों के काटे दूर करके अपने भक्तों की जोली में सुक्षान्ति के फूल भर देती है फूलों की कोमलता फूलों के रंग फूलों की महक खुदरत के करिश्मों का संदर खजाना है राजा महेंद्र फूलों से बहुत प्यार करता था फूलों के लगाओने उसे सुंदरता का पुजारी बना दिया था वो प्रजा पालन के कर्तब्वे से ज्यादा भोग विलास में डूबा रहता था एक दिन संध्या होने के समय राजा की सेज सजाने का काम चमेली नाम की मालन को सौपा गया सेज इतनी सुंदर महकदार और कोमल सजी थी कि चमेली का मन हुआ कि एक पल वो भी उस पर लेटकर आनंद रूट ले वो एक दो पल के लिए ही लेटी थी कि उसकी आँख लग गई वो कहरी नीन सो गई राजा जब वहां पहुँचा तो चमेली को सेज पर लेटे हुए देखकर क्रोट से तिल मिला उठा उसने आओ देखा नताओ चमेली की चोटी पकड़ी और जोर से खीच कर उसे फर्ष पर गिराकर तहाड़ा और बेशर्म तेरी ये मजाल कि तु हमारी सेज पर लेट गई लेकिन चमेली तो रोने चीखने चिलाने की बजाए ताली बजा बजा कर हसने लगी खिल खिलाने लगी नाचने लगी राजा का करोध और भड़ा कुठा उसने सिपाईयों को बलवा कर मालन को कोड़े लगवाए कोड़े पढ़ते रहे और हर कोड़े के साथ चमेली के हसी और भी ज्यादा गूजने लगी मारो वो उस महल और पूरे खांदान का मजाख उड़ा रही हो राजा से जब सहन न हुआ तो उसने सिपाईयों को रुख जाने का आदेश दिया सिपाईयों को रुखते देखकर चमेली फिर हसी और बोली बस ठक गए तब राजा ने चमेली से पूछा अरे पगली तुझे इतने कोड़ों की मार पड़ी फिर भी तू हस्ती रही तुझे दर्द नहीं होता मालन ने बहुती सुद्दर जवाब दिया बोली अन्नदाता मैं तो घड़ी भर के लिए अपना कर्तब्य भूल कर फूलों की सेज पर लेटी तो इतने कोड़े खाने पड़े हसी तो इस बात की आ रही है कि जो राजा यानि आप मा जगदंबे की भक्ती और प्रजापालन के कर्तब्य को भूल कर राद दिन भोग विलास में खोया रहता है उसे भला कितनी बड़ी सजा मिलेगी और इतना कहकर फिर चमेली हसने लगी राजा का सर शर्म से जुका जा रहा था चेहरा मुर्जाने लगा था उसे अपनी भूल का एहसास हो चुका था वो मन ही मन मां से प्रार्थना करने लगा तेरा सहारा अंबे मा मुझे तेरा सहारा ना ओ पुरानी गहरा पानी दीखे दूर किनारा तेरा सहारा अंबे मा मुझे तेरा सहारा दुख हर नीमा जग दंबे मेरी चिंता हर लो ओ सुखदाती मा सुखों से मेरी जोली भर दो मेरी जोली भर दो मुझे बहा कर ले ना जाए तेज समय की धारा तेरा सहारा अंबे मा मुझे तेरा सहारा तेरा सहारा अम्बेमा मुझे तेरा सहारा पवन रूप में आओ याँ माशेर पे चड़के माशेर पे चड़के ओ भावसागर से पार करो मेरा हाथ पकड़के मेरा हाथ पकड़के तेरे होते तूट न जाए मेरी आस का तारा तेरा सहारा अम्बेमा मुझे तेरा सहारा तेरा सहारा अम्बेमा मुझे तेरा सहारा वेरी जग ने कर दिया मेरा चलनी सीना मेरा चलनी सीना तो हुआ क्यों तेरे भक्तों का मा मुश्किल जीना मा मुश्किल जीना मा मुश्किल जीना अपनी जोती से मा कर दो दूर मेरा अंधियारा तेरा सहारा अम्बेमा मुझे तेरा सहारा तिरा सहारा अंबे मा मुझे तिरा सहारा ए मेरी कान-तेइड मेरी रतियाना करसे तु रत दिया तां इसमत भी रत जान दी नियत तू कुदर दी है ज़ता मैं तेरे नाल आ कल आ मैंनु तू छड़ दी है तू मैं तेरी जान आ मैं मेरी चांट मैं रुचिया ना करते तु रुच जी है साथ इसमत भी रुच जाने वेखन दी तैन्नों हर पल आदक पैगेई की दसागल किन्ना चौंदा मैं तैन्नू तू फ्लावर मेरी मैं फॉल्लोवर तेरा मेरे रभवाले गेम दी तू ही प्राइजित लो चारी सिच्च जाने अनकहीं दिलों की बाते गहदी है तू से उच्छी नहीं देखो मुलाकाते होने लगी तू से अनकहीं दिलों की बाते गहदी है तू से तुछी नहीं देखो मुलाकाते होने लगी तू से पल भर भी भूलू ना तुझे तुझसे जुडा रिष्टा मेरा क्वाइश है पाने की तुझे संजों क्या इशारात रा क्वाइश है तुझे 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 मेरे शासों में तो ही मेरी दड़कन में, तो ही मेरी दियादों में दूरियां में तेहीं, तुछ को जप्षे तू मेरा, मैं तेरा, तू मेरा हो गया अब नहीं जाने दू, तुछ को दिल से न दू, तू मेरा, मैं तेरा हो गया परस्ताइम जदो पनू दिखिया, निमा पनू दिख दार गया सेटिं ताइम जदो पनू दिखिया, तुछ मेरा शायर दजार कगया परस्ताइम जदो पनू दिखिया, निमा पनू दिख दार गया कि ते री ताप एक dependence की ते रीख दोदोगी फोगे है खिली अज़ी जोग अख्या तू सदरी घ्या ल्या बखता दुनियाच्यों पर नेरी आपकर रहे गिल्गेर अंगर जाजु गाँ क्यों पॉपारे है चाज़ तारे को लाओ तेरे लिए मेरी प्याना कि तेरे लिए तारे माँ जोबी माँगे हो सब कुछ तेरे कदमों रखेजिए मेरी जाने जाना जाना तेरे मेरा तेरे लिए नवगो तो ने अस्ति ना सिखाया तो चो को सिखाया तेरे लिए जोके आड़ूबा उंदेरों मेरा तारूब अपने उचानों से दिर से बसाया तेरे लिए नवगो तो चो की पार्दिश्में मैं चला तेकाया तेरे लिए नवगो तो चो को सिखाया तुरना है मुझे उचे उचे आसमानों से दिर से बसाया मेरे सब्सक्राइब मेरे सब्सक्राइब मेरे सब्सक्राइब मेरे सब्सक्राइब कर 娘 ваши और पालु कर दूches कि अभन दुरी कर दो के अट Northern क्मारी पिँट till दो र हमे न'll कर दो कि परस वोरी अजर된 पालु कि है यह कुमा तुझे बस मैं चाहूं मैं हर पर्दू तब करें तब करें जो जो दात को ने हो गया है ताथ कभी ना रो गया है कुछकर चली हो जो जगनाい कुछकर जा हुड़िन गांते लोगा हुड़िन धुछकर प्ली है उड़ल डिम्या हुड़िन गादे लोगा हुड़िन भी हुड़िन झाल झाल तुम हमारी कुछ ना को पे तुम देला रूठी करना जाना कभे तुम तुम तेरे पे झाल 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 झाल